लेकिन आपको बता दो नतासा इनके साथ six standard से साथ पढ़ती आ रही थी और उनका भी मन था acting में जाने गा लेकिन कुछ कार्ण वर्स वो acting में नहीं वो घुश गई fashion की दुनिया में दोस्तों वरुन ने बहुत सालों तक उनके इस relationship के बारे में किसी को बनी बता इसको राज रखा वो नहीं चाहते थे कि लोग बिना बेवजय उनसे और उनके रिष्टे को लेकर उनसे जबरदस्ती कुछ पूश तास करे लेकिन वो दिन आई गया जहां पर वरुन ने सब के स सामने नताशा का हाथ पकड़ा और साथ फेरे लिए लेकिन भाई साब ने ऐसा कर दिखाया है और साधी भी की है अपने बचपन की दोस्त नताशा से लेकिन आपको बता दो नताशा इनके साथ six standard से साथ पढ़ती आ रही थी और उनका भी मन था एक्टिंग में जाने गा लेकिन कुछ कार्ण वर्स वो एक्टिंग में नहीं व वरुन ने सब के सामने नताशा का हाथ पकड़ा और साथ फेरे लिए दोस्तो हर लड़की चाहती है कि रनबीर कपूर जैसे दुनिया में उसे कोई वरुन दवन मिले और वैसा ही हुआ कुछ नताशा के साथ तो चले बात करते हैं नताशा की जिंदगी में चलते हैं और आ वरुन दवन से जहां इनकी प्यार की सुरुवात हुई इंडिया में आकर इन्होंने अपना खुद का क्लोथिंग स्टोर स्टार्ट किया जिसका नाम था नताशा दलाल लेबल देखिए इनकी वेबसाइट पर गर आप चाहेंगे तो आपको बहुत सारी अच्छे चीज़ देखने को मिल जाएंगी अगर आपकी साधी होने वाली है तो आप अपने लहंगे यहीं से लेंगे अगर आपने गलती से भी एक बार इस वेबसाइट को विजिट कर लिया क्योंकि बहुत जबर्दस्ट फैशन डिजाइनर है और साथ ही साथ आने वाले वक्त में अगर को विवनिश मलोतरा को कॉम्पटिशन दे सकता है तो वो होंगी नताशा क्योंकि इन्होंने अपनी साधी का लहंगा खुद से डिजाइन किया है साथ ही साथ वरुन के सारे कपड़े दोस्तों बात करते है नताशा दलाल की फैमिली की देखे नताशा दलाल के पापा का नाम ह है गोरी दलाल यह अपने माबाप की एक लोती बेटी है जिसके चलते इन्हें अपनी जंदिकी में हारे खुशी मिली और अब आकर मिल गई वरुन धवन जो कि सबसे बड़ी खुशी होगी इनके लिए दोस्तों बात करते हैं इनके करियर की इनके नेट वर्थ की इनके कार क्लेक्शन की तो इनके पास एक BMW X6 है जिसकी कीमत है 95 रुपीज इनके पास एक ODQ7 है जिसकी कीमत है 85 रुपीज और रिसेंट्ली नताशा ने अपने इंटर्यू में कहा था कि अब अपनी पापा से पैसे बिल्कुल भी नहीं लेती है यह अपना सारे एक्सपेंस खुद ब 54 रुपै जिसकी कीमत बहुत जादा है लेकिन और इनो फूब आपने का अपार्टमिन लिया था उसकी कीमत है competition देने वाली हैं और मैं आपको बता दू इस से पहले सारु खान की वाइफ गोरी खान और अक्षिक मार की वाइफ ट्विंकल खना ये दोनों ही इंटीरे डिजाइनिंग के बादशार रह चुके हैं अब देखना होगा नताशा आकर अपना नाम यहां पर कैसे बनाती है दोस दोस्तो ये थी हमारी नई नवेली भापी जो अभी साधी के गटबंदन में बंद कर आ गई है धवन खानदान में अब देखने की बात यह होगी साधी के बाद वरुन कैसे स्क्रिप्ट्स पसंद करते हैं मूवी करने के लिए या फिर वही पुरान अंदाज आपको फिर स आप सभी को अलविदा